नमस्कार आप देखरें नियूस पर्डिशन और मैं हुआ आपके साथ शिप्राजा लगतार हो रही बारिश से बिहार में हाहकार मचा हुआ है पहले से ही कई सारे इलाके जलमग न हो चुके हैं बार ने तबाही मचा दी है और इसी भी इच्छेक और तबाही की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं दरसल ये तस्वीर बिहार के जलसन साधन मंतरी संजे कुमार ज्रा ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट की है और इस तस्वीर को देख कर आप समझ जाएगे कि आगे बिहार में क्या होने वाला है ये गंडग बरास की तस्वीर है और यहां से जो पानी छोड़ा जा रहा है जो वाटर डिस्चार्ज किया जा रहा है ये सबसे जादा 4,25,500 क्यूसिक का वाटर डिस्चार्ज किया जा रहा है और कंटिनियस्ली ऐसा नहीं कि एक बार डिस्चार्ज कर दिया गया तो कुछ बंद किया गया है नहीं सारे गेट जो है वो खोल दिये गए हैं और कंटिनियस दी लगातार 4,25,500 क्यूसिक का वोटर जो है डिस्चार्ज किया जा रहा है और इसी से आप समझ लीजे कि बिहार में कितनी बड़ी तबाही आने वाली है पहले से ही जो बिहार की नेपाल के तर बीच अब ये गंडक बराज की तस्वीर डराने वाली तस्वीर है आपको बता दे कि सरकार ने इसको लेकर पहले से इलर्ट जारी कर दिया है पहले से ही बताया ग्या है उत्तरी बिहार और नेपाल के तराई वाले इलाके में जो लोग रह रहे हैं उन्हें सिफ्ट किया जा जाए जिला प्रशासन को अलर्ट मूट पर रखा क्या है वहाँ पर अगर कोई ऐसे व्यक्ति हैं और कोई ऐसे लोग हैं जो कहीं पानी में फस्क हैं तो उनका रस्क्यू किया जा रहा है साथी साथ टोल फ्री नंबर और एप भी जारी किये गये हैं ताकि लोगों की जानकारी जो है सरकार को मिल सके अलर्ट पर रहने के बावजूद जो है कई जगह से डराने वाली तस्वीर सामने आ रही है बधाल की तस्वीर भी सामने आ रही है जैसा कि हमने आपको पहले भी दिखाया था कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जान बचा कर पानी से निकल कर भाग तो गए हैं दूसरे जगह शरन ले रखे हैं लेकिन वहाँ पर भी उनके साथ कई सारी तकलीफे हैं उन्हें रेलवे ट्रैक पर रहना पड़ रहा है तो साती साथ वहाँ पर जानवरों का खत्रा मन रहाता है इसके साथ ही उनके आगे खाने की समस्या होती है जो समुचित वस्था उन तक नहीं पहुँच पा रही है और इसे बीच अब ये गंडग बराज की तस्वीर जो है वो सचमुच परिशान करने वाली है और अब ऐसा लग रहा है कि बिहार में जो बार का मनजर पिछले साल देखने को मिला था कुछ वैसी तबाही इस बार भी देखने को मिल सकती है इससे पहले ही कोसी, गंडग, बागमती जो अधवारा सम्मू की जो नदिया है वो सभी नदिया लाल निशान से उपर बैरी हैं और तबाही मचाने को बिल्कुल तयार है कोसी ने तो कई सारे इलाके को अपनी चपेट में ले भी लिया है और अब ये गंडग नदि का रौधर रूप देखने को मिल रहा है जिससे ये समझ में आ रहा है कि बिहार में इस बार प्रकृती की दोहरी मार पड़ी है कोरुना वाइरस के भीशन संकट के बीच बार की तबाही से बिहार बेहाल है ज्याद अबडेट के लिए आप जूरेडे नियूस फ़र नेशन के साथ नमस्कार